Welcome to Examopedia Plus, where exam phobia ends. हमने Alphanumeric Series के तीन पार्ट कंप्लीट कर चुके हैं और लास्ट सेशन के बारे में काफी बच्चों ने कहा कि सर उसमें जो क्वेश्चंस थे हमने काफी कुछ सीखा। लास्ट सेशन के जो क्वेश्चंस थे काफी अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आप लोगों को लगे। ऐसे ही कुछ अच्छे लेवल के क्वेश्चंस आज भी लेके आया हूं। बात समझ रहे हो? हमारा आज Alphanumeric Series का पार्ट 4 है और हम इसकी शुरुआत करेंगे। वीडियो में बने रहना क्योंकि काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस मैंने रखे हैं, ठीक है। बीच में छोड़ के जाने की गलती मत करना, वरना नुकसान की भरपाई नहीं कर पाओगे। बात समझ रहे हो? सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है, फटाफट से इसको ट्राई करो। नहीं होगा तो हम बैठे हैं, लेकिन आप इसको समझने की कोशिश करो, फिर हम समझाएंगे। टाइमर स्टार्ट कर दिया है, फटाफट से उड़ा दो क्वेश्चन को, जल्दी जल्दी जल्दी। चलो भैया, टाइमर हो गया है खत्म। क्वेश्चन को पहले समझते हैं ये है क्या। अभी तक के हम अभी तक के जितने भी क्वेश्चन किए हमने इस टाइप का कभी क्वेश्चन किया नहीं। यहां क्या दोस्त दिया है आपको, एक क्वेश्चन में सीरीज दी है। वो सीरीज क्या है? वो यहां पे एक इस टाइप की सीरीज है। इस सीरीज में क्या-क्या चीजें हैं? इस सीरीज में एक तो लेटर्स हैं, उसके बाद है नंबर्स और उसके बाद है सिंबल्स। बात समझ रहे हैं? ये तीनों चीजें आपको इस सीरीज में दी हैं। लेटर्स क्या हो जाएंगे, जैसे सबसे पहला लेटर लिखा है टी, नंबर्स क्या हो जाएंगे जैसे 4 लिखा है, और सिंबल्स क्या हो जाएंगे जैसे परसेंटेज। ये तो आपने तीनों अलग-अलग देख लिया कि यहां पर तीनों चीजों को क्या बोलते हैं। लेकिन जब इन तीनों चीजों को मिला दिया जाए तब आप इनको क्या बोलोगे, तो इनको बोला जाता है एलिमेंट्स। ठीक है, अगर आपसे बोला जाए एलिमेंट कौन सा है तो वो कुछ भी हो सकता है, या तो वो नंबर होगा या फिर अल्फा लेटर होगा या फिर सिंबल होगा। लेकिन अगर स्पेसिफिकली नंबर की बात हो रही है तो नंबर ढूंढना है, लेटर की बात हो रही है तो लेटर ढूंढना है, सिंबल की बात हो रही है तो सिंबल ढूंढना है। ठीक है, चलो ये था बेसिक कुछ। अब करते हैं क्वेश्चन। बोल रहे हैं all the vowels are skipped, मतलब सारे वॉवल्स को हटा दिया जाए तब third to the left of tenth element from the right end बोला गया है कि राइट एंड से जो टेंथ एलिमेंट है उसके लेफ्ट में थर्ड नंबर पे कौन सा एलिमेंट होगा।
हमने पहली जो वीडियो है उसमें क्या किया था कि अगर लेफ्ट और लेफ्ट लिखा हो तब क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं, या फिर same as it is right और राइट लिखा हो तब भी माइनस कर देते हैं। और बताया भी गया था अगर उल्टा लिखा होता है, लेफ्ट और राइट लिखा है या फिर राइट और लेफ्ट लिखा है तो ऐड कर देते हैं, ठीक है ना। अगर ये बातें याद हैं तब तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं है तो आप याद कर लेना। तो राइट और लेफ्ट दोनों चीजें आई हैं, ten plus three is equals to thirteen, ठीक है। हमारे पास आ गया तेरह। अब ये तेरह का क्या करना है, मतलब तेरह का क्या करना है, तो तेरह का करना है फ्रॉम राइट एंड। मैंने बताया था ना, जो भी रिजल्टेंट फिगर आए उसको क्या करना है, फ्रॉम के बाद जो भी वर्ड लिखा है वहां से काउंट कर लो। तो राइट एंड से विदाउट काउंटिंग वॉवल्स तेरह नंबर, थर्टींथ नंबर पे कौन सा एलिमेंट है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, और ये आ गया तेरह नंबर पे कौन सा एलिमेंट आ गया, एफ एलिमेंट आ गया, मतलब कि ऑप्शन नंबर टू इसका सही जवाब हो जाएगा। अब कर दो इसका आंसर फटाफट से। थर्टी सेवेंथ क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, जल्दी से फटाफट से शुरू हो जाओ, टाइमर स्टार्ट कर दिया, फास्ट, एकदम फास्ट। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, how many numbers in a given series are immediately preceded. तो ढूंढना क्या है पहले ये बताओ, नंबर ढूंढना है ना। Immediately preceded by consonant and immediately followed by symbol. ये सीरीज हमें ढूंढनी है कि सबसे पहले कॉन्सोनेंट हो, फिर नंबर हो, फिर सिंबल हो। बात समझ रहे हो? तो फटाफट से ढूंढ लो भैया कहां पे कॉन्सोनेंट, नंबर और सिंबल एक साथ बैठे हैं। तो देखो दोस्त, कॉन्सोनेंट ढूंढना थोड़ा सा, सॉरी सिंबल ढूंढना थोड़ा सा आसान होता है। देखो हमारे पास आंसर आ गया, लेकिन ध्यान अभी सोल्यूशन पे देना कि सिंबल ढूंढना आसान होता है। तो फटाफट से सिंबल से पहले नंबर ढूंढ लो। तो सिंबल से पहले नंबर नहीं है, सिंबल से पहले नंबर है, हाँ है, लेकिन पहले कॉन्सोनेंट नहीं है। सिंबल से पहले नंबर है, हाँ है, लेकिन उसके पहले कॉन्सोनेंट है, नहीं है। सिंबल के पहले नंबर है क्या? नहीं है। इस सिंबल के पहले नंबर है, हाँ है, लेकिन कॉन्सोनेंट नहीं है। इस वाले सिंबल के पहले नंबर नहीं है, इस वाले सिंबल के पहले नंबर नहीं है। इस सिंबल के पहले देखो नंबर है, हाँ है, और कॉन्सोनेंट भी है, तो ये एक आपका सिंबल मिला, अभी एक सिंबल मिला है। अब इस वाले सिंबल के पहले क्या नंबर है? नहीं है। इस वाले सिंबल के पहले भी नहीं है। एक आपके पास सिंबल ऐसा आया, सॉरी नंबर ऐसा आया, हमें तो नंबर ढूंढना था ना, सॉरी, तो हमारे पास सेवन आ गया, मतलब सेवन एक ऐसा नंबर है जो आपका इसका आंसर होना, मतलब एक आंसर होना चाहिए। सेवन हमें नंबर मिला है और number of how many numbers बोला है ना, तो एक नंबर मिला है, एक आपका आंसर नन ऑफ दीज में जाएगा। बात समझ गए? इतना क्लियर हो गया ना? हमें जो सीरीज ढूंढनी थी वो ये थी। अगला क्वेश्चन देखो, टाइमर स्टार्ट कर दिया है, फास्ट उड़ा दो। देखो इस क्वेश्चन में बोला है four of the following five are alike in a certain way and thus form a group. ये जो पांच ऑप्शन दिए हैं ना दोस्त, इन पांच ऑप्शंस में से कोई एक ऐसा ऑप्शन होगा जो ग्रुप से हटके बात कर रहा होगा, मतलब कि सिमिलैरिटीज चार में होंगी और किसी एक में कुछ एक अलग सी चीज हो रही होगी। Which of the following does not belong to the group, तो जो अलग है वो बताना है। देखो आंसर हमारे पास आ गया, लेकिन देख लेते हैं फिफ्थ ऑप्शन कैसे होगा। फोर, देखो इस क्वेश्चन को करते हैं ऑप्शन से, इसको ऑप्शन से ही किया जाता है। तो फोर एंड यू ये कहां है? फोर यहां पे है, एंड आया आपका दो प्लेसेस छोड़ के एंड आया और फोर के पीछे था यू, ये एक सीरीज बन रही है। अब देखना है सिक्स वाई और ब्रैकेट, तो कैसे आया? सिक्स, दो छोड़ के वाई और सिक्स के पहले था ब्रैकेट, सेवन उसके बाद ये कोई सिंबल है, फिर पी, तो सेवन के बाद दो छोड़ के सिंबल और फिर पी, फिर नाइन ई एच, तो नाइन दो छोड़ के ई और नाइन के पहले एच, फिर एक पांच, एक छोड़ के आ गया पांच, यही एक कल्प्रेट निकला हमारा और ये ग्रुप से अलग था, हमने इसका आंसर मार्क कर लिया। अगला क्वेश्चन देखो थर्टी नाइन्थ, चुटकियों में उड़ा दो, टाइमर स्टार्ट।
क्वेश्चन क्या बोल रहा है? What will be the resultant when second prime number from left, left से सेकंड प्राइम नंबर कौन सा होगा? पहला प्राइम नंबर है टू और दूसरा प्राइम नंबर है थ्री, तो थ्री हमने लिख लिया। इज मल्टीप्लाइड मतलब थ्री का मल्टीप्लीकेशन करना है, किसके साथ करना है? With first composite number from the left end. तो फर्स्ट कॉम्पोजिट नंबर क्या है? फोर है, फोर ही तो है, तो फोर हो जाएगा। अब ये आंसर हो जाएगा आपका ट्वेल्व, ट्वेल्व मींस ऑप्शन नंबर टू इसका सही जवाब होगा। अब हमारे सामने क्वेश्चन नंबर फोर्टी आ गया है, फटाफट से निपटाओ, टाइमर स्टार्ट कर दिया है। एक अलग पैटर्न का क्वेश्चन है ये, जल्दी से समझो। दोस्त। अभी पार्टी शुरू हुई है, अभी ये सिलसिला शुरू हुआ है, आगे बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, तो वीडियो में बने रहिएगा और लाइक कर देना वीडियो को। इस क्वेश्चन को देखते हैं। Which of the following meaningful word cannot be made या formed using the letters that come between second even number from left? तो इवन नंबर फोर है, फिर सिक्स है, तो सिक्स के बाद, सिक्स के बाद जितने कौन से होंगे लेटर्स होंगे, and fourth odd number from the right, तो राइट से फोर्थ ऑड, एक दो फिर तीन ऑड है, चार ऑड, तो सिक्स और सेवन के बीच में जितने भी लेटर्स हैं वो मुझे लिख लेने हैं। तो पहले वो लिख लो। लेटर है K Y A L G M F P, ये आपने सारे लेटर्स लिख लिए, ठीक है। अब मुझे बताना है कि ये जो पांच वर्ड्स आए हैं इनमें से कौन सा वर्ड इन लेटर्स की मदद से नहीं बनेगा। तो एम ए पी क्या बनेगा? हाँ, एम भी है, ए भी है, पी भी है, तो ये वाला तो बन जाएगा। F L A G flag बनेगा क्या? एफ एल ए जी ये भी बन जाएगा। प्ले बनेगा क्या? पी एल ए वाई ये भी बन जाएगा। पी एल ए एम पाम, तो पी एल ए एम ये भी बन जाएगा। ग्लैड बनेगा क्या? जी एल ए डी नहीं है मेरे पास, तो डी की कमी के कारण ग्लैड नहीं बन पाएगा। ऑप्शन नंबर फिर फिफ्थ इसका सही जवाब हो जाएगा।
बात समझ रहे हो? अच्छा, कुछ लोगों को इसमें दिक्कत होगी, सर ये वन है कि एल है, है ना? तो भैया देखो ये एल है, कैसे पता लगाना है अब? तो मीनिंगफुल में एल आया और ये वाला और ये वाला जो साइन है ये अप्रोक्सीमेटली बिल्कुल सेम है, आया ना? तो जब सेम है तो वो भी एल ही होगा। ठीक, चलो अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। ये नई सीरीज शुरू हुई है, नया सेट शुरू हुआ है, समझने की कोशिश करो और आंसर करो। इस टाइप का क्वेश्चन हम कर चुके हैं, इस सेट का, मतलब इस टाइप के सेट का कर चुके हैं। फटाफट से समझो और करो। अब देखो तीस सेकंड खत्म हो गए, ठीक है, और आंसर का कुछ पता नहीं है। देखो दोस्त, क्वेश्चन आसान होते हैं, लेकिन जब हम सॉल्व करते हैं तब हमें लगता है कि यार ये लेंदी क्वेश्चन हो रहा है। लेकिन अगर हम उसकी स्मार्ट अप्रोच के साथ उस क्वेश्चन को करें तो वही लेंदी क्वेश्चन इजी के साथ साथ शॉर्ट भी हो जाता है। अब इस क्वेश्चन को समझने की कोशिश करना। After arranging all the digits in increasing order, मतलब छोटे से बड़े क्रम में लगाना है विद इन द नंबर, तो छोटे से बड़े क्रम में लगाना है। तो सबसे पहले नंबर में सबसे छोटा डिजिट कौन सा है? पांच। इस वाले में सबसे छोटा है दो, फिर इसमें है तीन, इसमें भी है तीन और इसमें है दो। आपने सबसे पहले सबसे छोटी छोटी डिजिट हर एक नंबर की लिख ली। मतलब कोई भी नंबर अगर शुरू होगा तो या तो पांच से होगा, दो से, तीन से, तीन से या दो से, ठीक है। What is the sum of third digit of the highest number? तो दोस्त हाईएस्ट नंबर तो यही है, इसकी थर्ड डिजिट क्या होगी? तो ये नंबर हो जाएगा फाइव सेवन एट, तो थर्ड डिजिट हो जाएगी आठ, ठीक है। What is the sum of third digit of the highest number, तो आठ तो हो गया। And the first digit of lowest number, तो लोएस्ट कौन सा होगा? या तो ये वाला या ये वाला, मुझे नहीं पता अभी कि कौन सा होगा, लेकिन लोएस्ट इन्हीं दोनों में से कोई होगा और मुझे चाहिए फर्स्ट डिजिट। तो जब फर्स्ट डिजिट चाहिए दोस्त, तो चाहे ये वाला नंबर हो लोएस्ट या ये वाला, डिजिट तो दो ही आएगी ना, फर्स्ट डिजिट तो दोनों की सेम है ना, चाहे कोई भी नंबर हो लोएस्ट। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका? टेन हो जाएगा। मैंने कम इस्तेमाल किया अपने पेन का, ज्यादा इस्तेमाल किया अपने दिमाग का, और आंसर मेरे सामने आ गया, ऑप्शन नंबर थ्री टेन। समझ आई? अगर आई और तरीका अच्छा लगा तो लाइक कर देना और अगला क्वेश्चन देखना। टाइमर स्टार्ट हो गया है, फटाफट से चालू हो जाओ।
देखो दोस्त, ये जो क्वेश्चन है ना, इस क्वेश्चन में मैं अपना पेन उठाऊंगा तो उठा तो लिया ही है, मतलब एग्जाम में पेन की जरूरत नहीं है, इस क्वेश्चन में पेन की जरूरत नहीं है। कैसे बताता हूं, हमारे सामने क्वेश्चन है, if one is added to each even digit, अगर इवन डिजिट में, देखो इसको कंसेप्चुअली सॉल्व करेंगे, आप खुद समझ पाओगे कि इस क्वेश्चन का आंसर पांच से दस सेकंड में आता है। If one is added in each even digit, अगर इवन डिजिट में वन ऐड किया तो वो डिजिट क्या बन जाएगी, क्या बन जाएगी, ऑड बन जाएगी, नहीं बन जाएगी, ठीक है। If one is subtracted from each odd digit, तो अगर ऑड डिजिट में से वन सब्ट्रैक्ट किया तो वो क्या इवन डिजिट नहीं बन जाएगी, बन जाएगी, ठीक। How many numbers so formed will be fully divisible by two? दो से डिवाइड होने वाला कौन सा नंबर होता है, इवन होता है या ऑड होता है? सिर्फ इवन नंबर ही कंप्लीटली डिविजिबल होते हैं टू से, हाँ या ना? तो मुझे इस सवाल का जवाब देने के लिए अपनी अबव सीरीज में वो सभी नंबर्स को पिक कर लेना है जो ऑड हैं, क्योंकि ऑड नंबर में जैसे ही मैं माइनस करूंगा वन तो मुझे मिल जाएगा इवन नंबर, और इवन नंबर कंप्लीटली डिविजिबल होगा टू से। तो मेरी रेस में कौन सा होगा आंसर? सॉरी ये नहीं, ये होगा, ये भी होगा और ये भी होगा। सिर्फ यही तीन ऐसे नंबर होंगे जो चेंज करने के बाद बन जाएंगे क्या, इवन, और कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएंगे टू से। तो option number three, answer is three, इसका सही जवाब होगा। आपने पेन भी नहीं उठाना है, सिर्फ कंसेप्चुअली इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लेना है। समझ आई? अगला क्वेश्चन देखो, फटाफट से करने की कोशिश करो, टाइमर स्टार्ट है, ध्यान से करना, खतरनाक हो सकता है।
चलिए, सवाल है which of the following number will be placed exactly in the middle of the series when all the numbers are changed to product of their digit and arranged in ascending order from left to right. For an example, बोल क्या रहा है, 785 को मुझे क्या करना है, इन सभी का प्रोडक्ट ले लेना है। मतलब एट फाइव ज़ा फोर्टी एंड फोर सेवन ज़ा थर्टी टू, तो सॉरी सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, मतलब कि 280। ये इसका प्रोडक्ट हो गया। अब इस प्रोडक्ट ऐसे ही सारे नंबर्स का प्रोडक्ट लगा लेना है और फिर मुझे असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है सारे प्रोडक्ट्स को और लेफ्ट टू राइट लगाना है, फिर बताना है मिडिल में कौन सा नंबर आएगा। बात समझ आ गई? चलो इसको देखते हैं भाई। 2 4 3, 4 3 ज़ा ट्वेल्व एंड ट्वेंटी फोर, फोर थ्री ज़ा, सॉरी थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व एंड ट्वेल्व सिक्स ज़ा सेवेंटी टू, सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन इंटू नाइन वन एटी नाइन एंड सेवन टू ज़ा फोर्टीन, फाइव ज़ा सेवेंटी। ये आपके कुछ प्रोडक्ट्स आ गए जो सब नंबर्स के थे। आपने देखना है मिडिल में, मिडिल में मतलब कि पहले नंबर पे ये आएगा, दूसरे पे ये आएगा, सॉरी दूसरे पे ये आएगा, तीसरे पे ये आएगा, फिर चौथे पे ये आएगा, पांचवें पे ये आएगा। ऑप्शन नंबर इसका ये वाला हो जाएगा 72। 72 किससे आया था मुझे? 634 से आया था। ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब हो जाएगा। बात समझ आ गई? आ गई या नहीं आ गई? आपने प्रोडक्ट करना है फटाफट से, इसमें देखो थोड़ा सा मैथ्स भी चाहिए, कैलकुलेशन आपकी स्ट्रांग होनी चाहिए। तो फटाफट से आपने प्रोडक्ट किया, प्रोडक्ट करने के बाद उनको अरेंज कर लिया माइंड में, और तीसरे नंबर पे जो आएगा नंबर वो आपका आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सामने है, क्वेश्चन सामने है और टाइमर भी सामने है। फटाफट से करने की कोशिश करो, जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा। देखो भाई, what will be the resultant of third digit of the third highest number? तो इसमें थर्ड हाईएस्ट नंबर कौन सा है दोस्त? 572। इसका थर्ड डिजिट मतलब कि 2, ठीक है, is subtracted from the first digit, subtract करना है from the first digit of the second highest. Second highest कौन सा है? 634 का फर्स्ट डिजिट 6, मतलब कि अगर 6 और 2 का माइनस करें तो आएगा 4। अब यहां पे अपना खोपड़ी नहीं लगाना है कि भैया यहां तो माइनस का 4 आ रहा है, मेरे पास तो सारे ही आंसर प्लस में दे रखे हैं, ऐसा क्यों? हमें अपना दिमाग नहीं लगाना है, आंसर कर देना है 4। अब सवाल ये उठता है कि सर अगर माइनस फोर भी ऑप्शन में होता तब क्या करता मैं? तब माइनस फोर लगा देते, ठीक है। तो इतना ज्यादा दिमाग नहीं लगाना है, सिंपल चीजें रखनी है। अब आप अगला क्वेश्चन देखो, 4 आंसर आ गया इसका। अगला क्वेश्चन देखो, ये एक नई सीरीज शुरू हो गई हमारी। यहां पे हमने चार चार डिजिट्स के नंबर लिए हैं। इन सीरीज को करो फटाफट से, टाइमर स्टार्ट हो गया है, खतरनाक हो सकती है, ध्यान से करना, मजा आएगा इस क्वेश्चन में, बता रहा हूं पहले। 30 सेकंड खत्म हो गए हैं, एक 30 सेकंड का टाइमर और दे रहा हूं, ठीक है, एक 30 सेकंड का टाइमर और दे रहा हूं, फटाफट से करो। अब मुझे बताओ किस किस को सवाल समझ आया, क्योंकि यहां पे जो जंग थी, मैंने एक मिनट का टाइमर इसीलिए दिया क्योंकि मुझे पता था कहीं ना कहीं सवाल को समझने में समय लगेगा। सबसे पहले समझते हैं क्वेश्चन कहना क्या चाह रहा है हमसे। If in each number all the composite digits, composite digits क्या होती हैं, जैसे कि 6 है, 4 है, ये कॉम्पोजिट डिजिट्स हैं, are change to their previous prime number. For example 6 से पहले प्राइम नंबर क्या आता है, 5 आता है, है ना। 4 से पहले प्राइम नंबर क्या आता है, 3 आता है। 9 से पहले प्राइम नंबर क्या आता है, 7 आता है। तो ये बोला गया है कि जितने भी कॉम्पोजिट नंबर हैं उनसे पहले उनके प्राइम नंबर ले लो, and all the prime digits are change to their next composite number. For an example 2, 2 के बाद कौन सा कॉम्पोजिट नंबर है, तो 4 है। 5, 5 के बाद कौन सा कॉम्पोजिट नंबर है, वो है 6। ऐसे करना है। इसके बाद क्या बताना है आपने, ये सारे चेंजेस करने के बाद, then how many times 7 is repeated in the new sequence, बताना है कितनी बार 7 आया है।
सारे नंबर्स को मिला के कितनी बार सेवन आया है। अब दोस्त ये बात समझना कि सेवन क्या है। Seven is a prime number और a composite number. Seven is a prime number. और प्राइम नंबर अगर हमें बताना है, बात समझना कि सेवन कितनी बार रिपीट हुआ है नए अरेंजमेंट में, यह बताना है, तो सेवन अगर बनेगा तो वो कहां से बनेगा? किसी कॉम्पोजिट नंबर से ही तो बनेगा, आया ना? तो सिर्फ मुझे क्या करना है, मुझे चेंज करना है कॉम्पोजिट नंबर्स को to their previous prime numbers. Prime numbers को टच नहीं करना है, क्यों? क्योंकि मुझे उससे सेवन मिलेगा ही नहीं, तो मैं क्यों टच करूं? बात समझ रहे हो? इसको इस तरह से करना है। सामने आपके मैंने इसका सोल्यूशन रख दिया है दोस्त। गिवन सीक्वेंस ये है जिसमें यहां पे देखो नोट पढ़ लो पहले, prime digits are coloured with green and composite digits are coloured with yellow. तो जो टू और सेवन है वो प्राइम है और सिक्स और फोर है वो कॉम्पोजिट है। ठीक है, आपके आसानी के लिए मैंने यहां पे लिख दिया है। अब क्या करना है, न्यू सीक्वेंस ये बनेगा, सेवन रिपीट हुआ है six times in the new sequence, कहां पे? दो बार ये, दो बार ये, एक बार ये, एक बार ये। ठीक है, ध्यान देने वाली बात क्या है दोस्त, ध्यान देने वाली बात यह है कि जहां जहां भी सेवन आया है वो सभी कॉम्पोजिट नंबर से आया है, आया है ना? तो मैं सिर्फ कॉम्पोजिट नंबर को देखूंगा और उसको चेंज करने की कोशिश करूंगा, मैं प्राइम नंबर को टच ही नहीं करूंगा क्योंकि मुझे प्राइम नंबर ही तो रिजल्टेंट चाहिए। बात समझ गए? इस तरीके से चेंज करना था। उम्मीद करता हूं समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन देखो, अगला देखो इसका आंसर आ गया सिक्स। अगला क्वेश्चन देखो, अभी तो कारवां शुरू किया है मैंने, आज आसानी से नहीं छोड़ूंगा। ये वाला क्वेश्चन करो फटाफट से, आज हाफ सेंचुरी पूरी करनी है, टाइमर स्टार्ट हो गया है। चलो, हमसे क्या बोल रहा है, if first and the third digit of each number are interchanged.
मतलब 2764 को चेंज करके क्या लिखना है, 6724। फर्स्ट एंड थर्ड डिजिट को हमने इंटरचेंज कर दिया। And arranged in ascending order, मतलब कि छोटे से बड़े क्रम में लगा देना है, ठीक है। फिर क्या करना है, then which of the following is second from the right end, right end से सेकंड बता देना है। तो मैं क्या सब में चेंज करूंगा, नहीं करूंगा, क्या करूंगा बता देता हूं भैया। इसमें थ-, सबकी थर्ड डिजिट लिख लो, 6 8 6 9 7, ये आपने लिख ली। छोटे से बड़े क्रम में लगाना है तो 6 6 7 8 9, राइट से सेकंड मतलब कि 8, 8 वाला बोले तो सेकंड नंबर 7 9 8 3, इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2 सही आंसर। आ गया चुटकी में, आया चुटकी में आंसर। हमने करना क्या है, क्वेश्चन को समझो, मुझे डिमांड क्या कर रहा है, सिर्फ उतना ही सप्लाई करो, एक्स्ट्रा मत दो, ठीक है, एक्स्ट्रा नहीं देना है। अगला सवाल करते हैं, फोर्टी सेवेंथ क्वेश्चन है, फटाफट से उड़ा दो, देखने में खतरनाक अगर लगे तब भी कर लेना, आसान है। चलिए सवाल क्या बोल रहे हैं, all the digits are arranged in descending order within the number. Digits को डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है, मतलब 7 6 4 2 ऐसे अरेंज करना है। 2 7 6 4 है ना, इसको 7 6 4 2 डिसेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। Then which of the following are second greatest and second lowest. चलो तो सबसे पहले सबसे बड़ी डिजिट को सबसे पहले लिख लेते हैं सारे नंबर्स की, 7, इसमें 9, इसमें भी 9, इसमें भी 9, इसमें 8। बोला गया है second greatest and second lowest, तो सेकंड लोएस्ट क्या हो जाएगा दोस्त, 8 वाला हो जाएगा ना, सेकंड लोएस्ट 8 वाला ही नंबर होगा, ठीक है। तो 8 वाला नंबर कौन सा था, 6 2 7 8। पहले तो मुझे ये चाहिए कि आंसर में ये होना चाहिए। ऑप्शन में फटाफट से देख लो क्या 6 7 2 8 है, 6 7 2 8 यहां पे मिला मुझे।
मिला इस जगह पर, ठीक है ना। तो ऑप्शन नंबर 4 या फिर ऑप्शन नंबर 5, इन दोनों में से कोई एक आंसर होना चाहिए। फटाफट से देख लेते हैं भैया सेकंड लोएस्ट कौन सा है, तो वो या तो ये होगा या ये होगा या ये होगा। देख लेते हैं भैया 9 में क्या क्या चेंज करना है। 9 के बाद 8 7 3, 9 के बाद 8 6 2, 9 के बाद 5 4 3, तो ये हो जाएगा सेकंड लोएस्ट, मतलब कि 9 8 6 2, ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब हो जाएगा। अब क्लियर है, ऑप्शन नंबर 4 इसका सही जवाब होगा। देखो आप अगर चाहते तो रिस्क ले सकते थे, जैसे ही आपको सेकंड लोएस्ट मिला आप आंसर टिक करके आगे बढ़ जाते। क्यों? क्योंकि सारे ही ऑप्शंस में जो पहला नंबर है मतलब सेकंड हाईएस्ट वो सेम है, तो हम एक, एक मतलब ना एक आप रिस्क ले सकते हो कि हाँ भैया यही आंसर होगा, बट फिर भी अगर हमारे पास समय है या फिर हम 5-7 सेकंड का और इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं तो क्यों ना पूरा आंसर निकाल लिया जाए। अब आपके सामने अगला क्वेश्चन आया है, फटाफट से इसको उड़ा के खत्म कर दो। टाइमर स्टार्ट हो गया है, खतरनाक क्वेश्चन साबित हो सकता है, जल्दी करो। चलिए अब आपके सामने है if all the digits are arranged in ascending order, मतलब कि छोटे से बड़े क्रम में लगानी है सारी डिजिट्स। अब बताना है कि how many such numbers are there in the new arrangement in which the position of all the digits get changed within the number. For an example 2764, इसको क्या करना है, असेंडिंग ऑर्डर में लगाना है, मतलब कि 2467, और बताना है किस नंबर में ऐसा हुआ कि सारी डिजिट्स अपनी जगह बदल दी, लेकिन इस वाले नंबर में 6 ने अपनी जगह नहीं बदली, इसीलिए ये वाला तो आंसर नहीं होगा। ये वाले क्वेश्चन का मुझे सारा मतलब पूरा ना पूरा अरेंजमेंट करना पड़ेगा। तो देख लेते हैं 7983, इसको हो जाएंगे 3789, तो 8 नहीं बदला, ठीक है। 9862 मतलब कि 2689, यहां पे सारी डिजिट्स बदल गई, मतलब ये आपका आंसर हो जाएगा। अभी देखो यहां पे 1 2 3 4 इस टाइप से है ना, तो हम देख लेते हैं भाई कौन सा आंसर होगा। अभी एक मिल गया हमें, 5 देखते हैं 5493 मतलब कि 3459, तो 4 हमारा नहीं बदला। इसके बाद है 6278 मतलब कि 2678, तो ये और ये भी नहीं बदले। एक ही आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर 1 इसका सही जवाब हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, फटाफट से इसको करो, उड़ाने की खत्म, उड़ाने की कोशिश करो और खत्म कर दो। जल्दी से कैलकुलेट करो आंसर। 28 सेकेंड बचे हैं, 26, 25, 24। अगर मजा आ रहा है तो वीडियो को भैया, वीडियो को, वीडियो को, वीडियो को लाइक कर दो। क्यों कष्ट होता है लाइक करने में? हाँ, लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को शेयर करो, कमेंट सेक्शन में बताओ क्या चाहिए, क्या इंप्रूवमेंट चाहिए, कैसा लग रहा है सेशन, मजा आ रहा है नहीं आ रहा है, सीखने को मिल रहा है नहीं मिल रहा है, हाँ बताया करो। चलो अच्छा, एक, एक, एक बच्चे का डाउट आया था कि सर आप जब क्वेश्चन दिया करो तो देखो सर 30 सेकंड तो वैसे ही बहुत कम है और उस 30 सेकंड में भी आप बोलते रहते हो, तो हम बच्चे कैसे सॉल्व करेंगे? ठीक है, तो दोस्त मैं आपको हमेशा बताता हूं, देखो थोड़ी सी मुश्किल होती है जब कोई इंसान बोल रहा होता है, कानों में आपके ईयरफोन लगे, फिर आपको सॉल्व करना है, बट फिर भी ट्राई करने की कोशिश किया करो उसी चीज में करने की सॉल्व। मैं भी कोशिश करूंगा कि अपने आप को चुप रख सकूं, ठीक है, अगली बार से ऐसा ध्यान रखूंगा। If all the digits are arranged in ascending order within each of the number, तो असेंडिंग ऑर्डर मतलब लगाना है, मतलब कि छोटे से बड़े क्रम में लगाना है, ठीक है। Then the product of the first two digits of each of the number is calculated, ठीक है। पहले वाले नंबर में जो दो फर्स्ट डिजिट आएंगी वो लिख लेते हैं पहले, 2 4, इसकी क्या आएंगी 3 7, इसकी आएंगी 2 6, इसकी आएंगी 3 4, इसकी आएंगी 2 6, ठीक है। फिर बताना है which of the original number, which of the following original number gives an odd number as a resultant. बताना, बताया ये गया, पूछा ये गया हमसे कि इन सबका प्रोडक्ट करना है आपस में और फिर बताना है कौन से नंबर ने ऑड रिजल्ट दिया। यहां पे आ जाएगा 8, 21, 12, 12 और 12। तो सबका इवन है, बस इसका ऑड है। ये किसका था? ये था 7983, मतलब 7983 ऑप्शन नंबर 2 इसका सही जवाब हो जाएगा। बजी नहीं बजी, हाँ चलो अगला क्वेश्चन देखो। ये क्वेश्चन आपके लिए आपके घर का वर्क है, मतलब कि होम का काम है, होमवर्क है। ये क्वेश्चन मैं बार-बार आपको दे रहा हूं, करा रहा हूं, हर सेशन में कराया है। क्यों? क्योंकि ये फिक्स है दोस्त, इस टाइप का एक क्वेश्चन आना ही आना है। तो जब पता है कि फिक्स है तो क्यों इसकी प्रैक्टिस ना करी जाए, ठीक है। अगले सेशन में जब मिलेंगे सबसे पहला क्वेश्चन यही होगा, इसका आंसर मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में सभी लोग इसका आंसर बताइएगा, मुझे आंसर चाहिए इस क्वेश्चन का इस वीडियो के कमेंट में। आप समझ गए?
आज के लिए रखेंगे इतना ही, मिलेंगे अगले सेशन में। अगले सेशन में आपके लिए और अच्छे लेवल के क्वेश्चंस लाने की कोशिश करूंगा। हो सकता है अगले सेशन में आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा मेंस का टच मिल जाए। वीडियोस में, लेक्चर्स में, इस सेशन में Alphanumeric Series के मेंस का थोड़ा सा टच देने की कोशिश करी जाएगी। बने रहिएगा अगले सेशन में। इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने सभी दोस्तों को शेयर कर देना। उनको बोलो यार कि देखो एक बार वीडियो को, एक बार देख के तो देखो, ना मजा आ जाए तो बताना, ना लत लग जाए तो बोलना। उनको बोल के तो देखो एक बार। बड़ी मेहनत कर रहा हूं यार आप लोगों के लिए, बड़ी मेहनत कर रहा हूं। संचित सर भी बहुत ज्यादा मेहनत कर रहे हैं, आपके लिए हिस्ट्री की पूरी सीरीज लेके आए हैं। अभी कुछ समय पहले उन्होंने एमसीक्यू शुरू किया है। उस एमसीक्यू को अगर नहीं देखा है तो ऊपर मैंने स्क्रीन पे एमसीक्यू का लिंक दे दिया है, फटाफट से जाके एमसीक्यू अटेंड करो, एसएससी वालों कर लो। बात समझ गए? अगले सेशन में मिलेंगे, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे सेफ।